हलो प्रेंज स्वाकत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आज हम देखने वाले हैं वो हमारा टॉपिक है वो है भारत जलवाईउ इससे पहले हम रायसितान की जलवाईउ कर चुके चेलीग्राम पर रा राज राजपूट सरफ पर हमें शंपरक कर सकते हैं। घब ही जरूल परहे हुए। आपको मिलती रही तो सबसे पहला आप से यही कुछिशन भूचा जा सकता है कि जो है है वो कौन सी है तो याद रखिएगा ऊश्ल कट बन दिया बात की ओसत वर्सा है वो 110 सेमी है इस चीज़ को भी आप बिसेस रूप से याद रखें मांसूल सब्द अर्वी बासा के मौसिम सब्द से बना है और यह और पीस्ची में पूछा गया कुश्चन है मौसिम सब्द से और डाक्टर कोटे स्वरम ने मांसूल उत्वत्ती का सिद्दान दिया था तो आप इसे भी बिसेस रूप से याद रख सकते हैं कि मांसूल उत्वत्ती का सिद्दान देने वाले कौन थे हैं अब देखिएगा जलवाईव को प्रवावित करने वाले कारक यह कारक पूछे जाते हैं और बहुत ही जादा पूछने वाले कारक हैं तो देखिएगा समंद्र तल से उँचाई समंद्र चल से उँचाई होती है वो भी जलवाई को प्रावित करती है समंदर से दूरी भी प्रवावित करती है और भूमद रेका से दूरी देखिएगा इसमें बढ़ते हुए अच्छांसों के साथ तापमान में कमी आती है क्योंकि सूर्य की किरड़े कातिर चापन बढ़ता जाता है तो आप बिसे सिस्तिती में इसको याद रख सकते है कि भूमद रेका से दूरी भी जलवाई को प्रवावित करती है परवतों की स्तिती भी जलवाई को प्रवावित करती है परवतों की दिसा, पवरों की दिसा और उच्छ इस्तरिय भायू संचण ये साथ ऐसे पॉइंट है जो कि जलवाई को प्रवावित करते हैं अब देखते हैं सीतर रितू इस रितू में पस्चे विच्छोब से होने वाली मावट रवी बसल के लिए बर्दान प्राप्त होती है यानि आपको पता होगा मावट होती है वो साथ रितू में होती है और ये बर्दान मारी जाती है रवी की फसल के लिए ये वर्सा जम्बू कस्वीर हिवाचल प्रदेश उत्राखंड पंजाब हर्याणा और राहिस्तान में होती है दच्ण भारत में उत्तर पूर्वी मांसून से कौरोबंडल तट्र यानि तमेलाड पर भी बर्सा होती है तो आपसे ये कुश्चन पुछा जा सकता है कि जो दच्ण भारत है उसमें उत्तर पूर्वी मांसून से बर्सा होती है वो किस तट्पा होती है तो कौरोबंडल त जाना जाता है जैसे अगर उत्तरी वारत की बात करें जिस वे लूक आ जाता है इस पर रायस्तान भी आता है अगर पच्चवी बंगल की बात करें इसको कालव हैसागी का जाता है जो आर्टेट 2011 में पूछा गया कुश्चन था तो इस चीज को आप याद रखिए कि रीट में और सेक्ड फर्स्ट गेट में SST की जो कचाचे से वारत की किताब हैं ज्यादा तरह कुश्चन उनसे पूछे जाते हैं हाँ थोड़ा मेंटर कम है तो उसके लिए आप किसी टीचर या किसी गाइट का सारा ले सकते हैं लेकिन अगर ज्यादा तरह कुश्चन की बात करें तो इसमें से पूछने की संभावना है वो रहती है देखिएगा पूरुवी भारत में जो ये बर्सा होती है उसको कहते हैं नौर्वेश्टर और करनाटक में इसको चैरी ब्लाश या फिर कॉफी बर्सा के नाप से भी जाना जाता है और केरल के मारावा तर्टपैस में आमर बर्सा कहते हैं कहवात पादक छेत्रों में फूलों की बहचार भी कहा जाता है इस बर्सा को अब देखिए चलते हैं बर्सा रितू की ओर देश के 90% बर्सा इसी रितू में होती है ठीक है अरब सागरिय मांसूर से दच्छड के पठार का पूर्वी बाग ब्रष्टी चायां प्रवावित में रहता है और बंगाल की खाड़ी के मांसूर से खासी की पाड़ियों में इस्तित मांसूर में तेरे सो सेवी से भी अधिक बर्सा होती है तो याद रखिएगा जो बंगाल की खाड़ी है उसमें जो मांसूर है वो खासी की पाड़ियों की इस्तिती से मांसूर राम में सबसे ज़्यादा बर्सा होती है तो यह आपको पता होगा कि मिस्वा सबसे ज़्यादा बर्सा होत बांसूर के लोटने से एवब सूर्व के दच्छडी गोलार्द में जाने से तापमान में कवी आती है और इस कार वायुदाव छेत्र भी दच्छड की और खिसकता रहता है पबरों की दिसा दच्छड पश्चिम से बदलकर उत्तर पूर्व में हो जाती है इससे तमिल्नाड पश्चिम से बदलकर उत्तर पूर्व में हो जाती है सरद रुत्व में इसके कार जो तमिल्नाडु और पठार के कुछ मागों में भरसा होती है सरद रुत्व में तो यहां पर हमारा जो भारत की जलवाई उसे रिलेटेड जितनी भी पॉइंट दे रख्ये थे एसस्टी क किताब है कचा 678 और 9-10-11 में तो नहीं है सिर्फ 678 में दे रख्ये है उसमें से कुछ पॉइंटों को उठाने की आप कोशिस की गई है तो अगर वीडियो अच्छा लागे तो लाइक कर देना चैनल को सिस्क्राइब जरूर कर लेना इस प्रकार की वीडियो को देगने के लिए तो मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय वारत